मुझे ना बेस्ट वाला skincare routine लेना है। क्या क्या प्रोडक्ट्स लिए जाते हैं skincare routine में? एक skincare routine कब कब फॉलो किया जाता है? क्या मेन और विमेन दोनों को फॉलो करना पड़ता है skincare routine? हमें क्या अलग अलग प्रोडक्ट्स लेने पड़ेंगे डे के लिए भी और नाइट के लिए भी? क्या आपके दिमाग में भी ऐसे ही कुछ सवाल आते हैं? बेस्ट वाला skincare routine बनाने का सोचो अपनी स्किन के लिए, ताकि स्किन स्मूथ भी रहे और बढ़िया ढंग से शाइन भी करती रहे। एक चीज आपको बिल्कुल ही क्लियर हो जानी चाहिए, skin care कभी भी मैजिक नहीं होता। अगर आप उसको कंसिस्टेंटली फॉलो करते रहोगे ना, आपकी स्किन बेटर होती रहेगी और सही कहूं तो वो डिग्रेड नहीं होगी। जैसे हमारी एज बढ़ती है, यूथफुल वाला ग्लो कहीं खो सा जाता है। तो अगर आप रेगुलरली skincare फॉलो करते रहोगे ना, आपकी स्किन लंबे समय तक यूथफुल वाला ग्लो मेंटेन करेगी। आपने एक चीज बिल्कुल ही ध्यान रखनी है, skin care हमेशा स्किन के लिए होता है, मेन विमेन के लिए नहीं, हर किसी के लिए होता है skin care. तो अगर आप सोचते हो कि मेन के लिए skin care नहीं होता तो आप बिल्कुल ही गलत हो। आज से skincare फॉलो करना शुरू कर दो और आपकी स्किन में आपको डिफरेंस दिखना शुरू हो जाएगा। हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या-क्या चीजें आपको कंसिडर करनी चाहिए एक skincare routine लेने से पहले, क्या-क्या चीजों का ध्यान रखा जाता है, क्या-क्या देखना पड़ता है अपनी स्किन में और एक प्रोडक्ट में। हम हर चीज डिस्कस करने वाले हैं, कब यूज करना है, कैसे यूज करना है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, पूरा एंड तक दिखें, क्या पता आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर दे। अब हम शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं how to build the perfect skincare routine for your skin type. Point number one, don't rush for the products. जिंदगी में कभी कोई skincare प्रोडक्ट यूज किया नहीं और सीधा चले गए दुकान पे, 10-12 प्रोडक्ट्स लेकर आ गए अपने लिए। अगर आपने भी ऐसी गलती की है ना, तो आप यकीन मानो आप अपने पैसे तो वेस्ट कर ही रहे हो, बल्कि कभी आपका skincare routine बिल्ड हो ही नहीं पाएगा। आपने सारी जिंदगी एक फेस वॉश यूज किया और अब आपको लग रहा है आप 10 प्रोडक्ट यूज कर लोगे, ऐसा कभी भी नहीं होता। हर चीज की आदत बनानी पड़ती है और आदत धीरे धीरे ही बनती है। अगर आपकी आदत है एक फेस वॉश को यूज करने का, तो एक टोनर लेकर आओ, एक मॉइस्चराइजर लेकर आओ, धीरे धीरे प्रोडक्ट्स लो। अगर आप ज्यादा प्रोडक्ट्स एक साथ ले लोगे ना, उसके नुकसान मैं आपको ये बताता हूं। सबसे पहले तो आप वो प्रोडक्ट कभी यूज ही नहीं करोगे और अपने पैसे अलग से वेस्ट करोगे। हमेशा धीरे धीरे स्टेप्स बनाओ और एक चीज और ध्यान रखो, ऐसा तो है नहीं आज आप प्रोडक्ट ले आओगे कल दुकानें बंद हो जाएंगी, कल भी वही दुकान आपको वहीं पे मिलने वाली है। तो धीरे धीरे प्रोडक्ट्स में इन्वेस्ट करो, आपको आपकी स्किन में भी डिफरेंस दिखेगा और वो प्रोडक्ट आपकी आदत में भी आएंगे। Point number two, know your skin type. अब ये सबसे जरूरी पॉइंट है, अपनी skin type जाने बगैर प्रोडक्ट लेना ना लेना बात एक ही है। आपको मैं एक छोटा सा टेस्ट बताऊंगा आज की वीडियो में, जिससे आप अपना skin type जान पाओगे, बिकॉज यूजुअली ये दिक्कत बहुत आती है लोगों को। अब हमारे पास कस्टमर शॉप पे आता है, हम पूछते हैं आपका skin type क्या है, वो कंफ्यूज हो जाते हैं। ये भी कोई कंसेप्ट होता है, हमें सीधा प्रोडक्ट दे दो। ये बिल्कुल बड़ी गलती है जो आप भी शायद करते आ रहे हो। अपनी skin type जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अगर एक सही प्रोडक्ट लेना चाहते हो। जो आज का टेस्ट है वो बहुत ही ईजी है। सबसे पहले आपको जेंटल क्लेंजर लेना है, उसके लिए मैं आपको बेस्ट रिकमेंड करूंगा सेटाफिल का जेंटल क्लेंजर ले लो, सबसे बेस्ट रहने वाला है। फेस को पूरी तरह वेट करो, उससे प्रॉपरली अपने फेस को क्लेंज करो, डैप डैप करके टॉवल से ड्राई अप कर दो। आपने फिर देखना है एक घंटे बाद आपकी स्किन कैसे रिस्पॉन्ड करती है। मिनिमम एक घंटा आप चाहो तो थोड़ा देर फालतू भी ले सकते हो। अगर आपको ऐसा फील हो रहा है एक घंटे बाद आपकी स्किन खिंची खिंची फील हो रही है या आपकी स्किन थोड़ी टाइट हो रही है, तो आपकी स्किन ड्राई कैटेगरी की है।
अगर आपको एक घंटे बाद ऐसा महसूस हो रहा है कि मेरा जो टी जोन है यहाँ पे मुझे थोड़ा सा ऑयल फील हो रहा है और बाकी स्किन खींची खींची है, तो आपकी स्किन है कॉम्बिनेशन स्किन। अगर आपका पूरा फेस हल्का फुल्का ग्रीसी हो गया और ऑयली हो गया तो आपकी है ऑयली स्किन। और अगर आपको ऐसा महसूस हुआ है इतनी देर बाद कि मेरी स्किन में कोई डिफरेंस ही नहीं आया, वैसी की वैसी है, तो आपकी स्किन है नॉर्मल। और अगर ऐसा लग रहा है कि मेरी स्किन में हल्की फुल्की रेडनेस हो रही है, इचिंग हो रही है, इरिटेशन हो रही है, तो आपकी स्किन है सेंसिटिव कैटेगरी की। तो आप जब अगली बार एक skin care प्रोडक्ट लेने चाहते हो ना, ये टेस्ट कर कर ही लेने जाओ, आप तभी सही प्रोडक्ट ले पाओगे। और अगर आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट लोगे ना, वो ज़्यादा फायदा भी देगा और ज़्यादा इफेक्टिव भी होगा आपके लिए। Point number three, know the texture. अब आप skin type तो जान चुके हो अपनी, तो जब आप प्रोडक्ट लेने जाओ ना, उसका टेक्सचर जरूर देखो। इसका ये मतलब है, सपोज आप एक मॉइस्चराइजर लेने जा रहे हो और आपकी स्किन ऑयली है, तो आपने मेक श्योर करना है उसके ऊपर लिखा होना चाहिए ऑयल फ्री, वो वाटर बेस्ड होना चाहिए, जेल बेस्ड होना चाहिए या बिल्कुल ही नॉन स्टिकी होना चाहिए। और अगर आपकी स्किन ड्राई कैटेगरी की है तो आपने मेक श्योर करना है उसके ऊपर लिखा होना चाहिए हाइड्रेटिंग, मॉइस्चराइजिंग, वो क्रीम बेस होना चाहिए, ऑयल बेस होना चाहिए, तभी वो आपकी स्किन में परफेक्टली वर्क कर पाएगा। एक फेस सीरम लेने जा रहे हो तो हाइलुरोनिक एसिड बेस्ट रहता है ड्राई स्किन के लिए, और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप नाइसिनामाइड ले सकते हो, सैलिसिलिक एसिड ले सकते हो, and same is applicable for all products. अगर एक फेस वॉश लेने गए हो, फेस वॉश पे भी मेंशन होता है ऑयल फ्री या फिर ये ऑयल खींचेगा आपके फेस से, तो आपने मेक श्योर करना है हमेशा अपनी skin type के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट लेना है और उसका टेक्सचर देख के लेना है। एक जेल बेस्ड फेस वॉश बहुत बढ़िया रहता है ऑयली स्किन के लिए और एक क्रीम बेस्ड बढ़िया रहता है ड्राई स्किन के लिए। तो हमेशा कोई भी प्रोडक्ट लो ना, उसका टेक्सचर जरूर समझो। अब आप अपनी skin type तो जान चुके हो, प्रोडक्ट का टेक्सचर भी समझो, तभी आप एक बेस्ट प्रोडक्ट ले पाओगे अपने लिए। Point number four, know the correct order. अब आपने अपनी skin type भी जान ली, प्रोडक्ट का टेक्सचर भी जान लिया, अब बारी आती है कि प्रोडक्ट किस ऑर्डर में यूज करना है। अगर सही ऑर्डर में यूज करोगे ना, फायदा नहीं मिलने वाला, मार्क माय वर्ड्स। हमेशा एक रूल होता है, थिन प्रोडक्ट पहले, थिक प्रोडक्ट बाद में। तो आपने मेक श्योर करना है जो भी पतला प्रोडक्ट होता है ना वो पहले लगाना है और थिकर प्रोडक्ट बाद में लगाना है। मैं आपको एक पर्टिकुलर ऑर्डर बता देता हूँ skincare products का, डे का भी बताऊंगा, नाइट का भी बताऊंगा, वीकली का भी बताऊंगा। अब जरूरी नहीं है आपने सारे प्रोडक्ट लेना है, जो जो आपके पास है ना बस इसी ऑर्डर में आपने उनको यूज करना है। सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ एक डे रूटीन, फिर आगे बढ़ेंगे नाइट रूटीन की तरफ, फिर बढ़ेंगे आगे वीकली रूटीन की तरफ। डे में सबसे पहले आपने अपने फेस को क्लेंस करना है। अब आप वो एक फेस वॉश से भी कर सकते हो, क्लेंजिंग मिल्क से भी कर सकते हो। फिर आपने फॉलो करना है एक टोनर के साथ, देन आपने अप्लाई करना है अपना फेस सीरम, फिर आपने फॉलो अप करना है एक मॉइस्चराइजर के साथ। अगर आपके पास कोई डे क्रीम है उसके बाद आपने डे, डे क्रीम अप्लाई करनी है और फाइनली आपने फॉलो अप करना है एक सनस्क्रीन के साथ। जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया, सारे प्रोडक्ट्स लेना जरूरी नहीं है, बट जो जो भी प्रोडक्ट्स हैं इसी ऑर्डर में वो यूज होने चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं नाइट रूटीन की तरफ। सबसे पहले प्रॉपरली अपने फेस को वॉश कर लो, फिर आपने अप्लाई करना है टोनर, देन आपने फॉलो अप करना है अपने नाइट सीरम के साथ, देन आपने फाइनली अप्लाई करनी है अपनी मॉइस्चराइजर, then a night cream.
ये एक रूटीन होता है डे का भी, नाइट का भी। आप अपने अकॉर्डिंग प्रोडक्ट चूज करो, अपनी स्किन के अकॉर्डिंग चूज करो, करेक्ट टेक्सचर में चूज करो, तो वो बहुत बढ़िया वर्क करने वाले हैं। अगर मैं वीकली की बात करूं, सबसे पहले स्क्रबिंग की जाती है, फिर फॉलोअप किया जाता है एक मास्क के साथ, वो आपके पोर्स को क्लेंस भी करता है और पोर्स को टाइटन अप भी करता है। And finally point number five, stay consistent. अब आपने अपना skin type भी जान लिया, प्रोडक्ट की कंसिस्टेंसी भी जान ली और आपने कैसे यूज करना है प्रोडक्ट वो भी जान लिया। अब सबसे ज़रूरी पॉइंट है बी कंसिस्टेंट। मैं हमेशा अपनी वीडियोस में बोलता हूँ प्रोडक्ट खरीदना इज द ईजिएस्ट पार्ट, लगाना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और इफेक्टिव होता है। अगर प्रोडक्ट ले जाके वार्डरोब में रख लोगे ना, वो कभी वर्क नहीं करने वाला। सही ऑर्डर में फॉलो करो, प्रोडक्ट को कंसिस्टेंटली यूज करो। हमेशा हम डे में बहुत से काम है जो करते ही करते हैं। आप रोज सोते हो, रोज खाना खाते हो, सिमिलरली अगर एक skin care routine का फायदा देखना है तो आपको उसको डेली फॉलो करना ही पड़ेगा। एक टू वीक्स एवरेज टाइम होता है जब आपको आपकी स्किन में डिफरेंस दिखना स्टार्ट हो जाता है। अगर आपकी स्किन मान लो जल्दी रिएक्ट नहीं करती तो भी आप श्योर हो सकते हो वो आपकी स्किन को सिर्फ और सिर्फ फायदा ही देगा। तो आज क्या दिल से एक बढ़िया skin care routine खरीदो और उसको कंसिस्टेंटली फॉलो करना शुरू करो। एंड मार्क माय वर्ड्स, आपको आपकी स्किन में डिफरेंस दिखना शुरू हो जाएगा। डार्क स्पॉट्स हो गए, पिगमेंटेशन हो गए, एजिंग साइंस हो गए, स्किन को स्मूथ करना या कोई भी कंसर्न है, एक्ने वगैरह, हर चीज प्रॉपर्ली दूर हो जाएगी और आपको मिलेगी स्मूथ, स्पॉटलेस और clear skin. तो ये थे कुछ पॉइंट्स जिनका आपने ध्यान रखना ही रखना है जब एक skincare routine लेने जाते हो। फिर भी कोई सवाल है दिमाग में, नीचे जाके कमेंट करो, हम मोर देन हैप्पी होंगे आपकी हेल्प करने के लिए। कोई भी प्रोडक्ट खरीदना है या अपने लिए skincare routine बिल्ड करना है, आप हमारे व्हाट्सएप नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हो जो आपको डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएंगे और स्क्रीन पे फ्लैश होते भी दिख जाएंगे। आप डायरेक्टली हमें वहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हो, हम एक perfect skincare routine बताएंगे आपके लिए जो आपकी स्किन को फायदा भी देगा और बेस्ट रिजल्ट्स देने वाला है लॉन्ग रन में। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये वीडियो अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर करो जो एक परफेक्ट वाला skincare routine लेने का सोच तो रहे हैं बट उनको समझ ही नहीं आ रहा कि क्या क्या लेना है क्या नहीं लेना। ये वीडियो उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.